और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए मेरे सहयोगी विष्णु शर्मा हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। विष्णु, प्रधानमंत्री का तीन दिवसीय दौरा है जयपुर में और इस दौरान DG-IG कॉन्फ्रेंस होगी, लेकिन तमाम तैयारियाँ पहले से कर ली गई हैं। क्या जानकारी मिल, मिल पा रही है इसको लेकर?
अब बिल्कुल खुशबू, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये दौरा है जो Rajasthan बीजेपी के लिए गर्व की बात है, क्योंकि पहली बार कोई भी प्रधानमंत्री बीजेपी प्रदेश कार्यालय पहुँच रहा है। तो ऐसे में ये दौरा एक गौरवान्वित करने वाला है। पार्टी प्रदेश पदाधिकारियों के साथ विधायक, जो नए विधायक चुन के आए हैं, उनके साथ बैठक होनी है। करीब तीन घंटे तक प्रधानमंत्री यहाँ प्रदेश पदाधिकारियों के साथ, विधायकों के साथ मौजूद रहेंगे। समय को अगर देखा जाए तो तीन घंटे में दो घंटे लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संवाद करेंगे। इसके अलावा प्रधानमंत्री का भोजन भी प्रदेश पदाधिकारियों और विधायकों के साथ ही रखा गया है और उसमें राजस्थानी जो व्यंजन है वो प्रधानमंत्री को परोसे जाएँगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार मिलेट्स यानी मोटा अनाज जो है उसको लेकर बढ़ावा देने की बात कहते आ रहे हैं। उन्होंने इसके लिए श्री अन्न योजना भी चलाई और इसको लेकर अब प्रधानमंत्री जो नरेंद्र मोदी हैं वो कहीं ना कहीं इस व्यंजन को चखेंगे और लगातार बात की जाती है उस जो स्वाद की, वो स्वाद इसको लगातार अब चखेंगे। और उसके बाद करीब नौ बजे के बाद वो राजभवन पहुंचेंगे और वहाँ राज्यपाल कलराज मिश्र से मिलने के अलावा जो अन्य गणमान्य लोग हैं उनसे मिलेंगे और रात्रि विश्राम राजभवन में ही करेंगे। ये प्रधानमंत्री का दौरा रहा। इसके अलावा क्योंकि 2024 के लोकसभा चुनाव है तो ऐसे में प्रधानमंत्री जो बीजेपी प्रदेश पदाधिकारी और विधायक है उन्हें जीत का मंत्र भी देंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं बीजेपी लगातार दो साल से 25 की 25 सीटें यहाँ जीतती आ रही है और ऐसे में इस बार 25 से 25 सीटें जीतेगी, तब बीजेपी का जो नारा है कि एक बार 400 पार, तो 400 पार होने के लिए अति आवश्यक है। और यही कारण है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तमाम लोगों से सीधे सीधे संवाद करेंगे। बीजे केंद्र सरकार की ओर से विकसित भारत संकल्प यात्रा चलाई जा रही है, जगह जगह शिविर लगाए जा रहे हैं। समाज के अंतिम छोर पर खड़े व्यक्ति को लाभ पहुँचाने के लिए जो जनहित की योजना है उनका लाभ देने के लिए शिविर लगाए जा रहे हैं। तो उन शिविरों को लेकर भी प्रधानमंत्री यहाँ पर चर्चा करेंगे, बात करेंगे कि कितने लोगों को लाभान्वित हुए, कितना किस क्षेत्र में पहुंचे, क्योंकि सांसद और विधायक उनको कहा गया कि वो इस जब तक ये यात्रा चलेगी उन क्षेत्रों में रहेंगे। तो ऐसे में किस किस क्षेत्र में कितना यात्रा का लक्ष्य पूरा हुआ, इन पर बातें करेंगे। वहीं दूसरी ओर बात यहाँ की जाए तो लगातार प्रधानमंत्री मोदी 2024 का चुनाव है उसको लेकर करेंगे। 2022 22 जनवरी को रामलला का मंदिर बनने जा रहा है, पुनर् प्राण प्रतिष्ठा हो रही है। ऐसे में बीजेपी है वो देश भर से तो ले जाएगी, Rajasthan के गांव-गांव से जो राम भक्त है उन्हें अयोध्या दर्शन कराने ले जाएगी बीजेपी। अन्य संगठन भी कर रहे हैं, तो ऐसे में बीजेपी के क्या स्वरूप रहने वाला उसको लेकर चर्चा की जा सकती है।
हम्म।
फिलहाल तमाम जो तैयारियां वो उनका समीक्षा करने के लिए आज मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा सुबह 10 बजे बीजेपी प्रदेश कार्यालय पहुंचे थे और करीब दो घंटे
विष्णु, क्या ऐसी भी कुछ जानकारी है? क्योंकि देखिए कि मंत्रिमंडल का विस्तार हो गया लेकिन विभागों का बंटवारा नहीं हुआ, तो विभागों के बंटवारे को लेकर मोहर लग सकती है, क्या ऐसी भी कुछ जानकारी है, चर्चा हो सकती है?
खुशबू, मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी रहेंगे DG-IG कॉन्फ्रेंस में, लेकिन कहीं ना कहीं वो सरकारी कार्यक्रम है और यहाँ दो घंटे रहेंगे। दो घंटे के दौरान केवल प्रधानमंत्री चर्चा करेंगे संगठन को मजबूत देने के लिए 2024 के जो चुनाव है, लोकसभा चुनाव है, उनको लेकर बात करेंगे।
हम्म।
तो अभी फिलहाल जो कैबिनेट में जो पोर्टफोलियो है, यानी विभागों का वितरण है, बंटवारा, वो संभवतया इस आईजीडीजी कॉन्फ्रेंस के बाद होगा और उस पर चर्चा करने के लिए संभवतया जो मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा एक बार दिल्ली और जा सकते हैं और उसके बाद ये विभागों का बंटवारा होगा।
हम्म। हम्म।
ये एक परिपाटी है एक तरह से, वो उसका निर्माण किया जाएगा। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर बात की जाए तो केवल और केवल संगठन और आगामी 2024 के चुनाव है वो उनको लेकर बात की जाएगी। और यही कारण है कि यहाँ अति उत्साहित है तमाम बीजेपी के कार्यकर्ता, प्रदेश पदाधिकारी, कि उनको सीधा सीधा प्रधानमंत्री से रूबरू होने का मौका मिलेगा। लगातार कुछ पदाधिकारी, कुछ कार्यकर्ता बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सहित कि वो कई बार मिल चुके हैं, लेकिन कई कार्यकर्ता और जो नवनिर्वाचित विधायक हैं वो सीधे सीधे मोदी के सामने पहली बार मिलेंगे। तो ऐसे में वो तमाम जो तैयारियां वो की जा रही है। सुरक्षा बंदोबस्त बीजेपी प्रदेश कार्यालय के बाहर भी किया गया है। यहाँ बात की जाए एसपीजी ने पूरा इस बीजेपी प्रदेश कार्यालय का चप्पा चप्पा है वो चेक कर लिया है। डॉग स्क्वाड के साथ जो बम निरोधक उपकरण है उनके साथ वहाँ चेक किया गया है। वहीं एसपीजी ने पूरा तलाशी लेने के बाद स्थानीय पुलिस ने उस पूरे कार्यालय को सील कर दिया है। कुल मिला के उस कार्यालय में जो अपेक्षित लोग हैं वही पहुंच पाएंगे। बाहर पूरी तरह नो व्हीकल जोन किया जा रहा है। दो जो सड़क है, अगर बात की जाए चौमू हाउस सर्किल से इधर राम बाईस गोदाम सर्किल तक पूरी नो व्हीकल सड़क रहेगी, नो व्हीकल जोन रहेगा।
हम्म।
तो ये तमाम तैयारियां यहाँ कर ली गई है और प्रधानमंत्री है वो यहाँ बैठक के बाद सीधे राजभवन पहुंचेंगे, इसी रूट से पहुंचेंगे राजभवन।
हम्म।
तो उस उसके लिए भी यहाँ अलग से सुरक्षा की बंदोबस्त की तैयारियां की जा रही है।
ठीक है, ठीक है विष्णु।
बात अगर की जाए तो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री भी आएंगे, उनके सुरक्षा की तैयारियां की गई है। जी।
हम्म विष्णु, तमाम जानकारी देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो कुल मिलाकर देखा जाए कि प्रधानमंत्री।